नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों। चुनाव आयोग की टीम आज तैयारियों की समीक्षा के लिए राजनीतिक दलों से करेगी मीटिंग। बिहार विधानसभा चुनाव की तैयारियों का जायजा लेने के लिए चुनाव आयोग की टीम बिहार पहुंच चुकी है। चुनाव आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुनील अरोड़ा बिहार चुनाव तैयारियों की पूरी समीक्षा करने वाले हैं। श्री अरोड़ा ने इस बात की जानकारी दे दी है और बताया है कि बिहार विधानसभा आम चुनाव को लेकर चुनाव आयोग की टीम आई है। चुनाव की तैयारियों की पूरी समीक्षा करने की बात भी कर रही है। मंगलवार को श्री अरोड़ा के नेतृत्व में आयोग के दो सदस्यीय सुशील चंद्रा और राजीव कुमार के साथ चुनाव आयोग के नौ सदस्यीय टीम बिहार दौरे पर छह बजे शाम से पहुंची थी और स्थानीय होटल में करीब दो घंटे तक मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी और निदेशक जितेंद्र कुमार और अपर पुलिस महानिदेशक निदेशक अभियान सुनील खोपड़े के साथ समीक्षा बैठक भी की। बिहार के नए DGP को लेकर जल्द होगा फैसला। बिहार के नए DGP पर जल्द फैसला होने वाला है। राज्य सरकार ने बिहार कैडर के एक दर्जन सीनियर IPS अधिकारियों के नाम संघ लोक सेवा आयोग के पास भेज दिए हैं। संभावना है कि नियुक्ति के लिए UPSC द्वारा राज्य सरकार को इनमें से तीन नामों की अनुशंसा की जाएगी। फिलहाल Gupteshwar पांडे के वीआरएस लेने के बाद एसके सिंघल को DGP का प्रभार दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार राज्य सरकार द्वारा भेजे गए पैनल में कुल 12 IPS अफसरों के नाम हैं, जिनमें से 10 डीजी रैंक से प्रोन्नत हो चुके हैं। जो नाम उन अधिकारियों के पद खाली नहीं होने के चलते फिलहाल डीजी में प्रोन्नति नहीं मिली है। बिहार कैडर में डीजी रैंक के अधिकारियों में Rajesh Ranjan Kumar, Rajesh Chandra, Shrivardhan Singh, A S Rajan, Manmohan Singh K S प्रतिनियुक्ति पर हैं। वहीं दिनेश सिंह बिष्ट, अरविंद पांडे, एस के सिंघल, आलोक राज और आर एस भारती बिहार में पदस्थापित है। फनीश्वर नाथ रेणु के घर से कई सामान हुए गायब। कदमकुआं थाने क्षेत्र में राजेंद्र नगर स्थित प्रख्यात लेखक फनीश्वर नाथ रेणु के घर के कई सामान गायब हुए हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि सामान लेने वाले ने रेणु के कई महत्वपूर्ण कृति के मूल प्रति को उड़ा लिया है। पुलिस मौके पर पहुंचकर मामले की जांच में जुट गई है। मिली जानकारी के अनुसार लेखक फनीश्वर नाथ रेणु के बेटे पद्मपराग रेणु ने राजेंद्र नगर स्थित आवास पर कुछ लोगों ने घुसकर मामले को अंजाम दिया है। बताया जा रहा है कि उनका घर बंद था, घर का दरवाजा तोड़कर इसे अंजाम दिया गया है। इस दौरान घर में घुसे लोगों ने रेणु की इस कई कृतियों की मूल प्रति के साथ साथ लाखों रुपए की संपत्ति भी अपने साथ उड़ा ली है। परिजनों का कहना है कि घर के सामान ले जाने का उनको इतना अफसोस नहीं है, लेकिन रेणु की कृति की मूल प्रति उनके लिए धरोहर थी, जिसे वो अपने साथ ले गए हैं। लोकसभा के मुकाबले बढ़ गए पचास हजार वोटर। आगामी विधानसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत बढ़ाने को लेकर जिला प्रशासन हर मुमकिन प्रयास में जुट गई है। स्वीप कोषांग के माध्यम से गांव-गांव में मतदाताओं को जागरूक किया जा रहा है। इसके साथ ही कार्यक्रम आयोजित कर मतदाताओं को मतदान के लिए प्रेरित करने का काम भी किया जा रहा है। पिछले लोकसभा चुनाव में जहां साल 2015 के विधानसभा चुनाव से सात प्रतिशत अधिक मतदान हुए हैं, वहीं इस साल लोकसभा चुनाव में अधिक मत प्रतिशत करने की तैयारी की जा रही थी, जिसके बाद जिलाधिकारी निचले स्तर के चुनाव कर्मी से लेकर ऊपर के अधिकारियों को मत प्रतिशत बढ़ाने को लेकर दिशा निर्देश देते नजर आ रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार इस दौरान पचास हजार से अधिक नए मतदाताओं के नाम जोड़े गए हैं। पूर्व में जहां एक मतदान केंद्र पर एक हजार से अधिक मतदाता होते थे, वहीं इस विधानसभा में किसी भी मतदान केंद्र पर एक हजार से अधिक मतदाता नहीं होंगे।
Tejashwi Yadav के लिए Mukesh Sahni ने अपने सीट देने की कही बात। विधानसभा चुनाव के ऐलान के बाद एनडीए और महागठबंधन दोनों सीट बंटवारे को लेकर लगातार असमंजस में दिखाई दे रहे हैं। एनडीए आज दिल्ली में बैठक का आयोजन करवाया गया है। वहीं महागठबंधन में सीट को लेकर मचे घमासान पर कांग्रेस नेताओं की भी आज दिल्ली में बैठक होने वाली है। दिल्ली से लौटे Mukesh Sahni खुलकर के राजद के साथ खड़े नजर आए हैं। दिल्ली से पटना लौटे सहनी ने साफ तौर पर कहा है कि महागठबंधन के साथ सब कुछ सही है। उन्होंने कहा कि सीट शेयरिंग को लेकर कल तक सभी तरह के अटकलें को साफ कर दिया जाएगा। संभावना बनती दिखाई दे रही है कि सब कुछ साफ हो जाएगा। उन्होंने यह भी बताया है कि 30 सीट पर कांग्रेस, राजद और वीआईपी और बाकी सभी पार्टियां मैदान में उतरेंगी। उन्होंने बताया है कि जिन भी सीटों पर कांग्रेस, राजद और वीआईपी और बाकी सभी पार्टियां मैदान में उतरेंगी, इसकी पूरी तैयारी की जा चुकी है। अगर Tejashwi Yadav चाहते हैं तो हम त्याग करने के लिए तैयार हैं। अगर उन्हें किसी को सीट चाहिए तो वो हमारे हिस्से की सीट ले सकते हैं। गया से बंगाल जा रहे लग्जरी वाहन से इक्यानवे लाख रुपए हुए बरामद। विधानसभा चुनाव में काले धन के उपयोग पर अंकुश लगाने के मामले में इनकम टैक्स के अधिकारियों को बड़ी सफलता मिली है, जिसके तहत बीते दिन गया से पश्चिम बंगाल जा रहे एक लग्जरी वाहन में इक्यानवे लाख रुपए जब्त किए गए हैं। इसके साथ ही ड्राइवर सहित तीन लोगों को भी हिरासत में ले लिया गया है। धनबाद के एक थाने में पूछताछ जारी है। पटना में पोस्टेड इनकम टैक्स के वरीय अधिकारी ने बताया है कि सभी से पूछताछ फिलहाल की जा रही है और रुपयों की गिनती जारी है। वहीं अब तक इक्यानवे लाख की गिनती हो चुकी है। पूछताछ के बाद गाड़ी के ड्राइवर को छोड़ दिया गया है, जबकि गाड़ी में सवार दोनों लोगों को हिरासत में रखा गया है। उन्होंने बताया कि गाड़ी में रखे रुपए बालू के कारोबार से संबंधित थे और इसे गया से लेकर चले थे और पश्चिम बंगाल में पहुंचाना था, लेकिन अधिकारी अब दोनों से अलग अलग पूछताछ कर रहे हैं ताकि सच्चाई का पता चल सके। रालोसपा के प्रधान महासचिव माधव आनंद ने पार्टी से दिया इस्तीफा। रालोसपा को एक और करारा झटका लगा है। मिली जानकारी के अनुसार पार्टी के प्रधान महासचिव माधव आनंद ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। इसी दौरान उन्होंने कहा है कि बिहार की बेहतरी का एजेंडा रालोसपा में रहकर पूरा नहीं हो सकता। माधव आनंद जल्द राजद में शामिल हो सकते हैं। इससे दो दिन पहले ही अट्ठाईस सितंबर को रालोसपा के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके पूर्व सांसद भूदेव चौधरी ने पार्टी छोड़कर राजद का हाथ थाम लिया है। Tejashwi Yadav ने दस सर्कुलर रोड स्थित राबड़ी आवास पर उन्हें पार्टी की सदस्यता दिलवाई थी। वहीं पार्टी से इस्तीफा देने से पहले मिली जानकारी के अनुसार माधव आनंद देर रात Tejashwi Yadav से मिलने पहुंचे थे, जहां उन्होंने Tejashwi Yadav से लगभग पांच घंटे तक मुलाकात की। हालांकि उस वक्त उन्होंने Tejashwi Yadav से व्यक्तिगत संबंध होने की बात कही थी, मगर अब उन्होंने पार्टी को छोड़कर राजद में शामिल होने का साफ संकेत दे दिया है। भाजपा ने राजद पर बिहार को 50 साल पीछे ले जाने के लगाए आरोप। उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने आरोप लगाए हैं कि Lalu Prasad Yadav की पार्टी के रवैये से मोहभंग के बाद जब सहयोगी दल उनका साथ छोड़ देंगे और कांग्रेस की गठबंधन में सहज नहीं रहेगी तो राजद को केवल लाल सलाम वाले वामपंथी दलों का सहारा रह जाएगा और लालटेन और लाल सलाम के सहारे बिहार को आगे नहीं पचास साल पीछे ले जाने पर यह सरकार आमदा है। मंगलवार को जारी बयान में उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने कहा कि लाल रंग के साथ विकास की कल्पना भी नहीं की जा सकती। बिहार की जनता इसे कभी कामयाब नहीं होने देगी। उन्होंने आगे कहा कि एनडीए सरकार ने 10 करोड़ से ज्यादा किसानों खाते में एक लाख जमा किए हैं। कृषि उपज के समर्थन मूल्य में लगातार वृद्धि की जा रही है और कृषि बिल पारित कर किसानों को कहीं भी उत्पाद बेचने की आजादी दी गई है। संजय राउत ने पूर्व DGP Gupteshwar पांडे पर कसा तंज। बिहार के पूर्व DGP Gupteshwar पांडे के वीआरएस लेने के बाद अब महाराष्ट्र सरकार उनके पीछे पड़ गई है। शिवसेना नेता संजय राउत ने पूर्व DGP पर फिर से जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि Gupteshwar पांडे अपने चुनावी लाभ के लिए मराठी और बिहारी भाइयों के बीच अमन की स्थिति उत्पन्न करना चाहते थे।
बड़े पर्दे पर आए थे। उन्होंने इस प्रकार से ओछी हरकत की। संजय राउत ने कहा है कि पूर्व DGP ने बिना मतलब के पुलिस को बदनाम कर दिया है। उन्होंने पुलिस को खूब कहा है। उन्होंने कहा कि अपने लाभ के लिए लोगों को इस कदर कोई कैसे जा सकता है, देख लीजिए। उन्होंने दोनों राज्यों के बीच दरार डालने की कोशिश की है। इतना ही नहीं, उन्होंने आगे यह भी कहा कि हमारी पार्टी बिहार में भी चुनावी मैदान में उतारना चाहती है, लेकिन Gupteshwar पांडे के कारण छवि खराब की गई है। फिलहाल इस मुद्दे पर अपने बड़े नेता और मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से हम बात जरूर करेंगे। तेज प्रताप यादव ने वीडियो के साथ Lalu Prasad Yadav को किया याद। बिहार में विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव एक बार फिर से अपने अलग अंदाज में नजर आ रहे हैं। तेज प्रताप यादव ने चुनावी गाने का वीडियो ट्वीट करके अपने भाई Tejashwi Yadav को विजयी बनाने की अपील की है। वीडियो को शेयर करते हुए गाए गए गाने के बोल है, तेजस्वी जी को ही सीएम बनाना है। वीडियो में तेज प्रताप यादव कुर्सी पर बैठे नजर आ रहे हैं। तेज प्रताप ने वीडियो के साथ पिता Lalu Prasad Yadav के लिए मिस यू पापा भी लिखा है। इससे पहले अगस्त में उन्होंने कहा था कि अगर राज्य में सरकार बनी तो वे पूरे बिहार में भगवत कथा और यज्ञ करवाएंगे। इसके साथ ही तेज प्रताप यादव ने शेयर किए गए वीडियो में Tejashwi Yadav को जनता की आवाज और गरीबों का रहनुमा भी बताया है। रांची से बिहार बंगाल की यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए खुशखबरी। रांची से बिहार और बंगाल की यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए अच्छी खबर साझा की गई है। रांची रेलवे स्टेशन से बिहार और बंगाल के लिए जल्द ही ट्रेनों का परिचालन शुरू करवाया जाएगा। अधिकारियों द्वारा इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। इसके साथ ही दिल्ली के लिए ट्रेन शुरू करने की तैयारी की जा रही है। बताया जा रहा है कि त्योहारों को देखते हुए पहले ट्रेनों का परिचालन किया जाए। कोविड 19 को लेकर लागू लॉकडाउन से पहले रांची रेलवे स्टेशन में चौवन ट्रेनें चलती थी। लॉकडाउन के बाद सभी ट्रेनों का परिचालन बंद कर दिया गया है। अनलॉक की प्रक्रिया शुरू होते ही राज्य से दिल्ली के लिए राजधानी स्पेशल ट्रेन और रांची से पटना के लिए जनशताब्दी एक्सप्रेस चलाई जाएगी। कुछ दिनों पहले ही रांची से गुजरने वाली train Secunderabad Darbhanga express train शुरू की गई थी। Amitabh Bachchan ने किया ऑर्गन डोनर बनने का ऐलान। बॉलीवुड के महानायक Amitabh Bachchan कौन बनेगा करोड़पति के बारहवें सीजन को लेकर चर्चा में बने हुए हैं। वहीं हाल ही में उन्होंने एक बार फिर से ट्विटर के जरिए सुर्खियां बटोरी है। मिली जानकारी के अनुसार Amitabh Bachchan एक बड़ा फैसला ले चुके हैं। यह खबर सुनकर उनके साथ उनके सभी फैंस गर्व महसूस कर रहे हैं। आपको बता दें, बिग बी ने अपने ऑर्गन डोनेट करने की घोषणा कर दी है। Amitabh Bachchan ने अपने ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि वो अपने ऑर्गन को डोनेट करेंगे। बिग बी ने ट्विटर पर अपनी एक तस्वीर पोस्ट की है जिसमें उनके कोट पर एक छोटा सा ग्रीन कलर का रिबन भी लगा हुआ है। यह तस्वीर को शेयर करते हुए उन्होंने लिखा है कि ऑर्गन डोनर बनने की शपथ ले चुका हूं, मैंने यह ग्रीन रिबन इसकी पवित्रता के लिए पहना है। Amitabh Bachchan के इस फैसले को सुनकर उनके फैंस काफी ज्यादा खुश हैं। आईपीएल के तेरहवें संस्करण में आज आमने सामने होंगे राजस्थान रॉयल्स और KKR. कोलकाता नाइट राइडर्स को अगर इंडियन प्रीमियर लीग में अपना मुहिम पटरी पर बनाए रखना है तो उसे बेहतरीन परफॉर्मेंस में चलना होगा। राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ अपना सर्वश्रेष्ठ खेल भी दिखाना होगा, जिसका मौका आज KKR को मिलेगा। राजस्थान रॉयल्स को शुरू से ही छुपा रुस्तम माना गया और उसने टूर्नामेंट की शुरुआत में ही अपने लक्षण दिखा दिए थे। पहले मैच में उसने किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ दो सौ चौबीस रनों के रिकॉर्ड लक्ष्य को प्राप्त किया था। टीम अभी तक अपने दोनों मैच को जीत चुकी है और बड़ी आसानी से दो सौ रन की संख्या को पार किया है। उनकी इन सफलताओं से में संजू सैमसन और राहुल तेवतिया का योगदान अहम माना जाता है। इसके बाद अगर राजस्थान रॉयल्स की बराबरी करनी है तो कोलकाता नाइट राइडर्स को अच्छे से पारी खेलनी होगी और उन्हें आगे निकलना होगा या अपना सर्वश्रेष्ठ खेल दिखाना होगा। देश में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या पहुंची बासठ लाख के पार। भारत में एक बार फिर से कोविड 19 मामलों में बढ़ोतरी देखी गई है। देश में पिछले 24 घंटे में अस्सी हजार चार सौ बहत्तर नए मामलों की पुष्टि की गई है और ग्यारह सौ उनासी लोगों की जान जा चुकी है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर बासठ लाख पच्चीस हजार पर पहुंच गई। सक्रिय मामलों की बात करें तो यह घटकर नौ लाख चालीस हजार पर पहुंच गई है और इक्यावन लाख सतासी हजार लोग ठीक हो चुके हैं। संक्रमण के सक्रिय मामलों की संख्या में स्वस्थ हुए लोगों की संख्या करीब पांच गुना अधिक बताई जा रही है। आईसीएमआर की रिपोर्ट के मुताबिक उनतीस सितंबर तक कोविड नाइन्टीन के कुल सात करोड़ चालीस लाख सैंपल की जांच किए जा चुके हैं, जिनमें से ग्यारह लाख सैंपल की टेस्टिंग बीते दिन की गई है। इसके साथ ही बात जान गंवाने वालों की करें तो इसमें भी गिरावट देखी गई है। जान गंवाने वालों की दर घटकर एक दशमलव पाँच सात प्रतिशत पर पहुंच गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार महागठबंधन दल आपसी मनमुटाव को सुलझाने में सफल हो पाएंगे या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।